दोस्तो हाली में सुप्रीम कोट ने लोन रिकोवरी को उपर एक बहुत चौकाने वाला जो है जज्जमेंट दिया है जो इस वीडियो में मैं आगे बताऊंगा दोस्तो मैं हूँ आप देख रहे हैं अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करती जगा इससे मुझे काफी मॉटिवेशन मिलता है और अभी तक मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे क्यूंकि इस चैनल पर आपको लीगल नोटिस सर्ब करता है और उसके बाद भी अगर आप पेमेंट नहीं कर पाते हो तो आपका लोन इन पीए में कौन बाट हो जाता है उसके बाद सर्फेसी एक्ट लगता है और फिर जो है बैंक आपके जो भी मॉटगेज है या फिर जो भी प्रोपाटी है उसको ऑक् आपको मिल जाता है लेकिन मोटा मोटा बात यह है कि आपका प्रोपर्टी या फिर आपका जो भी मॉटगेज अपने रखा था लोन लेते वक्त वो सारे को सारे बैंक के पास राइट होता हो बेच के उसका पैसा जो है खुद से रिकवरी कर ले हाली में ऐसे ही हुआ था ए इसके चलते उनका प्रोपर्टी को ऑक्षन में लगा दिया गया था तो वहां पर जो बॉरोर था उन्होंने बोला था कि उन्होंने बिड लगाया था मतलब वो खुद खरिदना चाहता था उसका प्रोपर्टी ऑक्षन में तो बैंक ने उस पर देने के लिए मना कर दिया बैंक ने बोला नहीं हम आपको नहीं देपाएंगे जो भी बेस प्राइस है आपको जो है जो भी आउस्टेंडिंग अमाउंट है वो आपको पे करना पड़ेगा तब ही जाके जो है हम आपको यह प्रॉपर्टी आपको हैंड़ोवर करेंगे इसको उन्होंने चैलेंज किया और हाई कोट में गया हाई कोट में जाने के बाद जो है उनका जीत हो गया मतलब हाई कोट ने इस्टे ओर लगा दिया इसके ओपर सो Bank of Brothers ने क्या किया बैंक of a Brother ने उस High Court का राई को चैलेंज किया और Supreme Court किया सो सूप्रीम क॓इन ने दो नो पक्ष का बात सुना जो Borrower था उनका प्लस जो Bank of a Brother का दोनों का केस जुना सुनने के बाद जो Supreme Court ने जो Judgment दिया वो काफी जो है चौकाने वाला था सुपनी कोट ने ये बताया कि सरफेसी एक्ट लगने के बाद बॉर्वार अगर हाइस्ट प्राइस जो बीडिंग का होता है जब आक्षन लगते तो बीड लगाते अलग लग लो सो हाइस्ट अगर बीड भी लगाते हैं तो भी उनको प्रॉपर्टी जो है हैंड़ोवर नहीं होगा उनको जो भी आउस्टेंडिंग है वो जब तक पूरा क्लियर नहीं होता मतलब जो की बैंक डिसाइड करता है आउस्टेंडिंग आमोन तब तक उनको जो है property या फिर जो भी mortgage जो है उनको handover नहीं हो पाएगा मतलब यह है कि अगर आपका property bank के पास auction में चला जाता है तो आपको पूरा outstanding pay करने के बाद ही आपको वो property या फिर वो भी जो भी सामान आपने रखे हो वो आपको मिल फाएगा आप अगर खुद auction में पार्टिसिपेट करते हो जो की actually प्रभधान भी है और section number 17 जो है surface act का उसमें लिखा भी है तो उसमें participate करके आप highest bid लगा के भी जो है इसको आप नहीं दे पाऊगा यह bank जो है decide करेगा देगा की नहीं देगा बेंग चाहेँ तो देशकते बेंग नहीं देगा तो आप उसमें कुछ नहीं कर सकते होएust Secure Loan या फिर Unsecure Loan Unpaid है तो वो भी मुझे बताईएगा इस वीडियो का comment section में हम मिलते हैं आगले वीडियो में ऐसा ही कुछ informative topic के साथ अब तक अपना और अपना family का बहुत सा ख्याला किएगा जैहिंद बंदे मात्रम